Hey guys, welcome back to my YouTube channel कैसे हो आप सभी आशाकरता मच्छ होगे और सबसे पहले उन सभी student को बहुत बहुत बधाईयां जिनका इस बार net जिर्फ क्वालिफाई हुआ है तो आज की युडियो में आपको ये बात आने वाला हूँ तो वही जानकारी में आपको दे रहा है सबसे पहले अगर आपका जिर्फ होता है तो आपको पता है उसमें पेच्डी करने पर fellowship मिलती है और साथ में यहाँ पर अगर आपका net qualify होता है net qualify का मतलब यह है कि आपका net अच्छे mark से qualify हो गया लेकिन जिर्फ नहीं हुआ तो उसके लिए यहाँ पर तीन fellowship available है आपकी पहली fellowship है national fellowship for schedule cast जो schedule cast के बच्चे हैं जिनका जिर्फ नहीं हो पाया लेकिन net से अच्छे marks है net qualify हो गया है एक list जारी होने वाली है एक या दो दिन के अंदर अच्छ लिस्ट के अंदर आपका रोल अंबर है तो पिएच्डी करते वक्त आपको fellowship मिलेगी दूसरी fellowship है आपकी national fellowship for backward class जो OBC के बच्चे हैं बैकवर क्लास के बच्चे हैं उनके लिए हैं और तीसरी आपकी fellowship है मोलाना अजाद national fellowship for minority student जो minority की student है अगर आपका जेरफ क्वालिफाई नहीं हो पा रहा है लेकिन net अच्छे mark से क्वालिफाई हो गया है जैसे net की जो आपका लिस्ट है आपके net क्वालिफाई की आपके category की सभी category की मान लेते हैं आपके 80% है और आपकी जेरफ की जो लिस्ट है वो 90% है अगर आपके marks 85 के across हैं तो आपकी ये fellowship लग जाएगी मतलब इसमें ये है कि आपको net की merit list में आना है तभी आप इसके लिए legible हो और इसमें पैसा भी आपको इतना मिलता है जितना आपका जेरफ में मिलता सरफ यहां पर आपका 2% ये 4% का चारे का फरक पड़ता है उसके सिवा यहां पर एक है मेरे रिलिटिव में वो कर रहे हैं इसमें तो उनको 31,000 रुपे पर मन्त नेसलन फेलोसीप पलस में 2400 चारे मिल रहा है अभी वो जेरफ में है और सरफ में होना परण का यह अमाउंट भी बढ़ जाएगा तो यह इंपोर्टन जानकार आपके लिए लेकर आया है होगर आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब से जरूर करें ठेंकि सो मच